नमस्कार मैं डॉक्टर स्तीर स्यर्मा दिये़जमश हमारे चानल में आपका स्वागत है nagले आज हम उर्थों में पाई जाने वाली लिकोरिया प्राब्लम के बारे में बता रहे हैं मेंली लिकोरिया की जो प्रावब्लम्स होती हैं वो किस कारण से होती है और उससे बचने के लिए क्या क्या करना चाहिए तो जैसे कि आप जानते हैं लिकोरिया यानि कि सफेद पाने की शिकायत स्वेट प्रदर भी कह सकते हैं योनी में गीलापन बना रहता है कमर में दरत रहता है सवभाव में चिड़चड़ा बना जाता है शरीर थका थका सा रहता है बहुत ज्यादा आनेजी फिल करते हैं तो यह लिकोरिया की प्रावल्लक्षन है और प्रावल्लम जो है अधिकतर व कोवरी में या फैलोपियन ट्यूप में किसी तरह का इंफेक्शन हो जाने की वज़ा से लिकोरिया की प्रावल्लम हो सकती है साफ सफाई ना रख पाने के कारण प्रावल्लम हो सकती है माइंड डिस्टब होने के कारण यानि कि बहुत ज्यादा टेंशन में रहने के कारण निकुरिया की problem हो सकती है क्योंकि आजकर लगबग औरतें गर के साथ साथ jobs भी करती है तो उनको घर का भी टेंशन रहता है जाब का भी pidमार देंशन रहता है कुछ हपना मुद्रा बिजने SUBSCRIBE करती है उनको बिजनेस का टेंशन रहता है जिसकी वज़ा से वो अपने शरीर पर और अपने खान पान पर विशेश ध्यान नहीं देखा थी जिसकी वज़ा से अक्सर परब्लम क्रियेट हो जाती है तो लिकोरिया के जितने भी पेशेंट हैं उनके लिए सबसे बढ़िया रहता है कि एक तो उनको अपना टाइम टेबल सुधारना है समय पर सोना, समय पर जागना, मेडिटेशन करना, योगा करना या मौर्निंग वाक कर सकते हैं उसके बाद खान पान में थोड़ा सुधार करें अच्छा पॉस्टिक भोजन लें हरी सबजियों का सेवन जाजा से जाजा करें अंकुरित बोजन लें बाजरा खिचड़ी बगरा बना कर लिया जा सकता है वो भी बहुत फाइदे मन रहता है और साफ सफाई का विशेश दिहान रखें नॉर्मली लिकोरिया जो होता है वो पच्चेस से तीस साल की उमर के बाद होता है जबकि आजकल कुछ केसिज में बहुत छोटी उमर के अंदर भी बच्चों को लिकोरिया की प्रावल्म हो रही है क्योंकि उनके भी कहीना कहीं इन्फेक्शन हो गया जिसकी वज़ा से आजकर प्रॉब्लम आ रही है, तो उनको भी अपना मतलब ध्यान रखना चाहिए, खाने पीने का भी, उपने बैठने का भी, अगर इतना करने के बाद, किसी को भी प्रॉब्लम ऐसूस होती है, तो मैं होमियोपैथिक की एक बहुत ही बढ़िया दवा बता यह टेक्टिस इंडिया का गॉवर्मन्ट एप्रॉब्लेशन है, और इमामी ग्रॉप के होमियोपैथिक वेंचर द्वारा मैनिफेक्टरिंग दवा है, दवा कॉम्बो पैक में रहती है, इसमें दो तरह का दवा रहता है, पीने के लिए डॉक्टर प्रदर ड्रॉप्स, जिसकी 20-20 बून दवा की एक कप पानी के अंदर मिलाकर दिन में चार बार पिना होता है, और इसके साथ बायोकैमिक नंबर 13 की टैबलेट होती है, जो चार-चार गोली दिन में तीन बार चूसनी होती है, दवा को बिमारी के अधार पर कम से कम 2-3 महीना चरूड लेना चाह अधिक जानकारी के लिए कॉंटेक्ट नंबर भी नोट कर सकते हैं, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब जरू करें, थैंक्यू